आदरणीय साथियों, प्रणाम। लोकसभा निर्वाचन 2024 के संदर्भ में इस वीडियो में हम बात करेंगे थाना अधिकारी को लिखे जाने वाले शिकायती पत्र के संबंध में। इस पत्र को लिखने की आवश्यकता तब पड़ती है जब कोई व्यक्ति किसी अन्य मतदाता के नाम पर मतदान करने के लिए मतदान केंद्र में आता है और उसका यह कृत्य सामने आ जाता है। ऐसी स्थिति में ऐसे छद्मवेश या प्रतिरूपण करने वाले व्यक्ति को थाना में सुपुर्द करना होता है, साथ में एक पत्र भी लिखना होता है। पत्र किस तरह से लिखा जाता है, आइए हम क्रमशः इसके बारे में चर्चा करते हैं। सबसे पहले पत्र के प्रारूप पर आप अपने मतदान केंद्र की सुभिन्नक मोहर अंकित कर दीजिए। उसके बाद आप संबोधित कीजिए उन थाना अधिकारी महोदय को जिनके थाना क्षेत्र में आपका मतदान केंद्र आता है, जैसे थाना अधिकारी, पुलिस थाना अबस। फिर उसका विषय लिखिए और विषय में कुछ जानकारी दीजिए, यानी कैसे 27 खरगोन अजजा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र में समाविष्ट 190 बड़वानी अजजा विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र के लिए निर्वाचन मतदान केंद्र संख्या तथा नाम जीरो फाइव अ ब स में प्रतिरूपण। यह हो गया इसका विषय। मतदान की तारीख डाल दीजिए 13 मई 2024। उसके बाद महोदय ऐसा संबोधित कीजिए और फिर उसमें विवरण लिखिए। मुझे यह सूचित करना है कि श्री ए पुत्र श्री बी और अ ब स निवासी ने उस व्यक्ति की पहचान के बारे में आक्षेप किया है जिसे श्री दिनेश कुमार के सुपुर्द किया गया है। इस व्यक्ति ने श्री विजय कुमार होने का दावा किया है, जिसका नाम 190 बड़वानी अजजा विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र की निर्वाचक नामावली के भाग संख्यांक 5 में क्रम संख्या 10 पर दर्शित है। यह व्यक्ति यह साबित नहीं कर सका है कि वही उक्त निर्वाचक है। मेरे विचार में वह छद्मवेशी है। अतः आपसे निवेदन है कि आप भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 171 च के अधीन यथा अपेक्षित कार्रवाई करें। साथियों, इस पैराग्राफ में कुछ नाम आए हैं। पहली पंक्तियों में जो ए नाम के सज्जन हैं, जिनके पिता बी हैं, ये वास्तव में मतदान अभिकर्ता हैं जो मतदान केंद्र पर निर्वाचन के दिन उपस्थित हैं और ये निवासी हैं अबस के, यानी उसी मतदान केंद्र के जहां मतदान हो रहा है। ये जो मतदान अभिकर्ता हैं, ये किसी एक व्यक्ति के विरुद्ध आक्षेप करते हैं उनकी पहचान को लेकर, और जिस व्यक्ति के विरुद्ध आक्षेप करते हैं वह व्यक्ति विजय कुमार बनकर मतदान करने के लिए आया था, लेकिन वह सिद्ध नहीं कर पाया कि वह विजय कुमार है। इसमें एक नाम और लिखा हुआ है, दिनेश कुमार।
ये वो सज्जन हैं जो उस मतदान केंद्र पर उपस्थित हैं, चाहे ये पुलिसकर्मी हो सकते हैं, रक्षा प्रहरी हो सकते हैं या कोई और व्यक्ति हो सकते हैं जिन्हें उस फर्जी मतदान करने आने वाले व्यक्ति यानी प्रतिरूपण करने वाले व्यक्ति को सुपुर्द किया जाता है और दिनेश कुमार उन्हें अपने साथ लेकर पुलिस थाना पहुँचते हैं और वहाँ पुलिस थाना के जो प्रभारी अधिकारी है उनके सुपुर्द करते हैं। साथियों, इसमें जितनी भी बात लिखी गई है, चाहे वो संसदीय या विधानसभा क्षेत्र हो या मतदान केंद्र का नाम क्रमांक हो या फिर अब स विजय कुमार दिनेश कुमार हो, ये सब काल्पनिक हैं। केवल आपको जानकारी देने के लिए इन्हें लिखा जा रहा है ताकि उदाहरण के माध्यम से आप समझ सकें। यदि आपके मतदान केंद्र पर ऐसा कोई प्रकरण उपस्थित होता है तो आप उसी थाना क्षेत्र का नाम लिखिए जिस थाना क्षेत्र में आपका मतदान केंद्र आता है, और बाकी जानकारी भी जो प्रासंगिक है, वास्तविक है, उसे लिखिएगा साथियों। उसके बाद स्थान अवस दिनांक तेरह मई 2024 आर के रमेश कुमार पीठासीन अधिकारी के तौर पर हस्ताक्षर कर रहे हैं, क्योंकि यह पत्र पीठासीन अधिकारी के माध्यम से लिखा जा रहा है। ये जानकारी भी उदाहरण स्वरूप है। अब हम कहाँ भेजेंगे, तो यहाँ दो ऑप्शन हैं, विधानसभा निर्वाचन के संदर्भ में और संसदीय निर्वाचन के संदर्भ में। संसदीय निर्वाचन का मतलब होता है लोकसभा निर्वाचन। चूँकि इस समय हम लोकसभा निर्वाचन की प्रक्रिया से गुजर रहे हैं, अतः हमने दूसरे वाले पॉइंट को राइट का निशान लगाया है और 27 खरगोन अजजा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र के रिटर्निंग ऑफिसर की ओर खरगोन को प्रेषित। फिर यहाँ हमने रिटर्निंग ऑफिसर को भेजने वाले पीठासीन अधिकारी के हस्ताक्षर और उनका नाम भी लिख दिया है। अब इसका तीसरा भाग देखिए, रसीद। ये जो रसीद होती है साथियों, ये थाना प्रभारी द्वारा प्रदान की जाती है। तो देखिए इसमें क्या लिखा है, उक्त पत्र तथा उसमें निर्दिष्ट व्यक्ति उपर्युक्त पीठासीन अधिकारी द्वारा तारीख 13 मई 2024 को दो बजे दोपहर में मेरे सुपुर्द किया गया और यह थाना प्रभारी ने अपने हस्ताक्षर किए हैं। थाना प्रभारी अपने थाना की सील भी यहाँ पर अंकित कर देंगे। इस तरह का यह पत्र लिखा जाता है। साथियों, प्रत्येक मतदान केंद्र पर इसकी आवश्यकता नहीं पड़ती। जिस मतदान केंद्र पर इस तरह से कोई व्यक्ति प्रतिरूपण करके यानी किसी और अन्य व्यक्ति का रूप धारण करके मतदान करने के लिए आता है और मतदान अभिकर्ता के द्वारा उस व्यक्ति की पहचान को चुनौती दी जाती है, फिर चुनौती की संपूर्ण प्रक्रिया संपन्न होती है। अर्थात एजेंट को यह कहा जाता है कि आप साबित कीजिए कि यह व्यक्ति वह नहीं है जिसके नाम से मतदान करने के लिए आया है। उनके द्वारा साक्ष्य और तर्क प्रस्तुत किए जाने पर उस व्यक्ति को अधिकार दिया जाता है कि वह सिद्ध करे कि वह वही व्यक्ति है जिसके नाम से मतदान करने के लिए आया है।
इस जांच प्रक्रिया में आवश्यकता अनुसार बीएलओ और स्थानीय व्यक्तियों की सहायता पीठासीन अधिकारी द्वारा ली जाती है। संपूर्ण प्रक्रिया पीठासीन अधिकारी करते हैं और निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि यह वास्तविक मतदाता है या नहीं। यदि पीठासीन अधिकारी को ऐसा लगता है कि यह छद्म वेश धारण करके आया हुआ व्यक्ति है और यह वह व्यक्ति नहीं है जिसका होने का दावा कर रहा है, तब फिर इस पत्र के साथ उस व्यक्ति को पुलिस थाना भेजा जाता है। साथियों, इस तरह की स्थिति निर्मित होने पर यह वीडियो आपके लिए मार्गदर्शक सिद्ध हो सकेगा, ऐसी हमें पूर्ण आशा है। कृपया आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप किस राज्य के किस निर्वाचन क्षेत्र से बड़वानी के इस छोटे से प्रयास को देख पा रहे हैं और यह प्रयास आपको कैसा लग रहा है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मुझे यह अवसर देने के लिए चैनल की संचालिका प्रीति गुलवानिया जी जी और उनकी परिश्रमी टीम के प्रति बहुत बहुत आभार। आप सभी को शुभकामनाएं। नमस्कार।